अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel ZILogs। तो भाई स्टार्ट करते हैं आज की cricket टॉक्स। फाइनली हमें T20 world cup की पहली फाइनलिस्ट टीम pakistan वो हमें मिल गई है, जिसकी बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि pakistan जो है वो फाइनल में पहुंचेगा, क्योंकि pakistan का स्टार्ट ही इतना ख़राब हुआ था। india से हारा, जिम्बाब्वे से हारा, फिर उसके बाद नीदरलैंड से जीता, साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश। तो काफ़ी अच्छी जर्नी रही pakistan की, क्योंकि कट के फिर वापसी आया pakistan फाइनल के लिए। तो भाई बात करते हैं आज के मैच की, जो कि semifinal था pakistan वर्सेस newzealand। तो मुझे उम्मीद थी कि शायद अगर pakistan बॉलिंग लेगा पहले, क्योंकि newzealand ने टॉस जीत के पहले बैटिंग ली, pakistan की बॉलिंग आई, तो ये एक अच्छा पॉइंट था pakistan के लिए कि इनको कम रन पे रिस्ट्रिक्ट कर दे। और वैसा ही हुआ, pakistan ने इनको अच्छे 152 रन पे रिस्ट्रिक्ट किया, जो कि हमें 153 का टारगेट मिला। और सबसे अच्छी बात, 152 शायद pakistan के लिए बहुत लकी है, क्योंकि लास्ट टाइम भी हमें pakistan वर्सेस india के मैच में 152 का टारगेट मिला था और pakistan ने वो चेस किया था। तो शायद बाबर और rizwan को 152 का जो स्कोर है वो डिजिट बहुत पसंद है, और फाइनली pakistan ये मैच जीता semifinal से। तो भाई मैच स्टार्ट हुआ, newzealand ने टॉस जीत के पहले बैटिंग ली, तो बॉलिंग pakistan की बहुत अच्छी रही। शाहीन शाह अफरीदी ने बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग की, 2 विकेट ले चुके और नवाज़ ने 1 विकेट ली। बाकी हम आते हैं newzealand की बैटिंग पे। तो newzealand की बैटिंग में डेरिल मिचेल, उन्होंने स्कोर किया 50 प्लस और 46 किए केन विलियमसन ने। तो भाई 152 का टारगेट इन्होंने बनाया, 153 हमें विन करने का टारगेट इन्होंने दिया pakistan के लिए। और pakistan ने भी अच्छा खासा स्टार्ट लिया। rizwan बाबर, जैसे मैं कह रहा था कि rizwan बाबर अगर हमें पावर प्ले में अच्छा स्कोर कर देते हैं, थोड़ा एग्रेसिव खेलते हैं, तो हमें अच्छा प्लस पॉइंट है हमारे लिए, क्योंकि हमारा मिडल ऑर्डर जो है वो फिर दबाव का शिकार नहीं होता और हम इजीली स्कोर कर जाते हैं। और वैसा ही हुआ, rizwan बाबर ने अच्छा स्टार्ट लिया, पावर प्ले में थोड़ा हिट करके शॉट खेला। यही करना चाहिए ना, फाइनल में भी यही करना चाहिए कि अच्छा स्कोर करें और पावर प्ले, ये जो पावर प्ले बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये मिस ना करें। तकरीबन 6 ओवर में जो 70-60 बन जाते हैं ना, तो आगे के जो मिडल ऑर्डर है उनके लिए बहुत ईजीली हो जाता है। और वैसा ही आज रहा, तो बहुत अच्छा स्टार्ट था। rizwan ने 50 किए, बाबर ने 50 किए। उसके बाद जब मोहम्मद हारिस है, उनके जो 30 रन थे ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट थे, क्योंकि उन्होंने जो आके चौके मारे, छक्के मारे और मैच को इतना क्लोज लगा और एट the and हम जीत गए फाइनल, semifinal. तो फाइनल भी जीत ही जाएंगे इंशाल्लाह। तो बस उम्मीद करते हैं कि pakistan इसी तरह खेले और फाइनल में अच्छी परफॉर्मेंस दे। तो अब ये बात आती है कि pakistan जो है वो किसके साथ फाइनल खेलेगा। तो भाई कल है दूसरा semifinal India वर्सेस England के दरमियान, देखते हैं कौन फाइनल में आता है। वैसे मेरी उम्मीदें india के साथ हैं कि india अच्छा परफॉर्म करे और pakistan के साथ फाइनल हमें देखने को मिले, क्योंकि पूरी दुनिया इस मैच का इंतज़ार करती है। मैं ख़ास तौर पर इंतज़ार करता हूँ कि हार जीत का अपना ही मज़ा है कि कौन जीते कौन हारे, लेकिन अगर pakistan जीतता है तो भाई मज़ा ही आ जाएगा। लेकिन इस मैच का जो प्रेशर रहता है, लोग इसी चीज़ का वेट करते हैं कि pakistan india का फाइनल, और शायद पूरी दुनिया ही ये वेट करेगी और ये मैच देखेगी, क्योंकि worldcup का मैच है, pakistan india का फाइनल कौन मिस करेगा। तो भाई उम्मीद करते हैं कल india England को हराए और फाइनल में जगह बनाए। वेल England की टीम भी है, वो भी इतनी हल्की है नहीं, England की टीम भी बहुत ज़बरदस्त है। वो तो मैं कह रहा हूँ कि pakistan india का फाइनल हो जाए, लेकिन कह नहीं सकते कि England भी टफ है और semifinal का प्रेशर ही अपनी जगह होता है, india भी लूज़ कर सकता है मैच। तो भाई दोनों ही टीमें टफ हैं और देखते हैं और कौन जीतता है। फिर वही होगा कि टॉस जो जीतेगा वो पहले बैटिंग लेगा, क्योंकि अगर बैटिंग अच्छा स्कोर कर देता है 200 प्लस, newzealand का भी यही था कि अगर 200 प्लस स्कोर कर देता, 200 से ज़्यादा स्कोर कर देता तो pakistan जो है वो प्रेशर में आ जाता। लेकिन pakistan ने बॉलिंग करके इनको रिस्ट्रिक्ट किया तो newzealand फंस चुका था। लेकिन अगर कल जो बैटिंग करके किसी ने भी 180 प्लस या 200 स्कोर कर दिया तो जो सेकंड जो चेस करेगी उसके लिए काफ़ी प्रेशर रहेगा चेस करना। देखते हैं टॉस जीत के पहले बैटिंग कौन करता है। अगर जो बैटिंग करेगा मेरे ख्याल से मैच वो जीतेगा। तो भाई उम्मीद करते हैं कि india मैच जीते और फाइनल हमें india pakistan का देखने को मिले। और देखते हैं pakistan के अपोनेंट कौन आता है फाइनल के लिए। तो भाई 13 तारीख को है फाइनल, संडे का दिन है। pakistan पहुंच चुका है फाइनल में। बहुत अच्छी जर्नी रही pakistan की फाइनल में पहुंचने की। कर चुके थे, india से हार गए, जिम्बाब्वे से हार गए, फिर आहिस्ता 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 करके pakistan जो है वो फाइनल की तरफ पहुंच चुके हैं। अब देखते हैं सेकंड फाइनलिस्ट टीम हमें कौन सी मिलती है। कल के मैच के बाद हमें पता लग ही जाएगा। बस कल का मैच ही बहुत इंपॉर्टेंट है, semifinal. जो जीतेगा वो फाइनल में आएगा 13 तारीख को pakistan के अपोनेंट। तो भाई उम्मीद करते हैं कि semifinal फाइनल हमें बहुत तगड़ा मैच देखने को मिले, जैसे कि अभी आज का मैच था pakistan वर्सेस newzealand का। pakistan ने तो आउट क्लास कर दिया newzealand को, तो बड़ा मज़ा आया आज का मैच, pakistan जीत गया, मुझे बड़ी खुशी है। बस दूसरी खुशी तब होगी pakistan वर्सेस india का मैच हमें देखने को मिले। भाई रोहित शर्मा जीतना है मैच, तो भाई उम्मीद करते हैं कि india फाइनल हमें pakistan के साथ खेलने को दिखे पूरा मैच। तो भाई कल है इंपॉर्टेंट दिन, कल हमें दूसरा फाइनलिस्ट मिल जाएगा और फिर उस पर भी व्लॉग बनाएंगे कि कौन आता है pakistan के अपोनेंट फाइनल खेलने के लिए, क्योंकि india आए या England आए फाइनल तो pakistan के साथ ही खेलना है। बस उम्मीद करते हैं कि india फाइनल में पहुंचे और हमें फाइनल india pakistan का देखने को मिले। तो भाई इसी व्लॉग को यहीं पर ही एंड करते हैं और मिलते हैं अगले व्लॉग में। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक्स तो मिल रहे हैं, व्यूज़ मिल रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं मिल रहे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें कि मेरा हिम्मत हौसला और बढ़ता रहे और व्लॉग्स जो है वो बनते रहें। मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।